पर यहाँ पर जो मुख्यमंत्री जी बोलते हैं वो नीचे वाले ऑफिसर नहीं सुनते हैं और ऑफिसर बोलते हैं तो ऊपर वाले नहीं सुनते हैं, इसलिए ज़रा सा दिक्कत है। बाकी यहाँ पर व्यवस्था यमुना जी की कृपा से यमुना जी की इसमें हो रही है।
अभी विधायक बना है, हमारे लिए कोई विकास नहीं किया अभी तक। खरसाली के हम ठंड में रहना है, हमारे वहाँ मोदी जीते कोई भी जीते, हमने ठंड बराबर रहना है। जो कि हम चाहते हैं कि सरकार ऐसी बने कि यहाँ लोगों के यहाँ हीटर लगे, गर्मी हो, यात्री आए, पर्यटक आए, अच्छा हो, विकास हो गांव का, अच्छे हॉस्पिटल बने, अच्छे स्कूल बने। सर यहाँ कुछ नहीं है, जो भी बना है अपने लिए बनता है।
जब से मैं पैदा हुआ हूँ चिकित्सा की इतनी अर्ध कम व्यवस्था है। कम से कम कई वृद्ध महिलाएं हैं जो कि यहाँ से अपना किराए छोड़ो लेकिन Dehradun तक जाने के लिए अपने पास किराए नहीं पाते।
मैं हूं ओंकार बहुगुणा, Uttarakhand Tak में आप सब लोगों का स्वागत है। हम इस समय खड़े हैं यमुना जी के शीतकालीन प्रवास खरसाली खुशी मठ में। ये वही स्थान है जहां पर यमुना जी की भोग मूर्ति को शीतकाल के लिए छः माह के लिए रखा जाता है, क्योंकि शीतकाल में इतना ज़्यादा हैवी स्नोफॉल यहाँ पे हो जाता है कि यमुनोत्री धाम में यात्रा सुगम नहीं हो पाती, इसलिए यमुना जी के दर्शन इसी स्थान पर किए जाते हैं। चूँकि सियासी समर का समय है, यमुनोत्री विधानसभा भी उत्तरकाशी की तीन विधानसभाओं में से एक विधानसभा है जिस पर चुनाव होना है और इसी यमुना मैया के नाम पर यमुनोत्री विधानसभा नाम रखा गया है। तमाम राष्ट्रीय पार्टियों के द्वारा अपने अपने प्रत्याशियों के नाम की घोषणा कर ली गई है और प्रत्याशी पूरे दमखम के साथ डोर टू डोर जाकर के कंपेनिंग करने में जुटे हुए हैं। ऐसे में हमने चाहा कि हम उस स्थान पर पहुंचें जिस स्थान की नाम की वजह से विधानसभा की इस सीट का नाम यमुनोत्री हुआ है और वहां के वोटर्स का मन टटोलें कि आखिर वो किस तरह की, की सरकार चाहते हैं। आइए जानते हैं यहाँ के कुछ वोटर्स से, यहाँ के स्थानीय निवासियों से। क्या नाम है आपका?
रतालाल।
जी रतन जी, आप किस तरीके की सरकार चाहते हैं?
अब हम तो हमारे तो अभी कोई फिक्स ही नहीं है कि किसको चाहें किसको नहीं चाहें।
असमंजस की स्थिति में है, कुल मिलाकर के असमंजस की स्थिति में है कि किसको चाहें किसको ना चाहें। आप काफ़ी बुजुर्ग यहाँ पर लग रहे हैं और स्थानीय निवासी भी हैं, किस तरीके की सरकार आप चाहते हैं?
हम तो सरकार वही चाहते हैं जो सर विकास करे, विकास के ओर ध्यान दें, उसी हम पार्टी को मानते हैं। वैसे तो मोदी जी भी हैं, योगी जी भी हैं, उन्होंने मोदी जी जो कहते हैं वो योगी जी सुनते हैं, पर यहाँ पर जो मुख्यमंत्री जी बोलते हैं वो नीचे वाले ऑफिसर नहीं सुनते हैं और ऑफिसर बोलते हैं तो ऊपर वाले नहीं सुनते हैं, इसलिए ज़रा सा दिक्कत है। बाकी यहाँ पर व्यवस्था यमुना जी की कृपा से यमुना जी की इसमें हो रही है। हर।
देख सकते हैं आप बुजुर्ग के द्वारा कितना अच्छी तरह से अपना मंतव्य रखा गया। चारों तरफ बर्फ पड़ रही है तापमान माइनस से भी नीचे गोते लगा रहा है, लगभग माइनस दो डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर तापमान रिकॉर्ड किया जा रहा है। चारों तरफ ये बर्फ के जो फाहे हैं आसमान से गिरते हुए धरती पर नजर आ रहे हैं, आसानी से देखे जा सकते हैं। ऐसे में सियासी गर्माहट यहाँ के स्थानीय निवासियों में भी स्पष्ट रूप से देखने को मिल रही है। आइए एक और जानने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम भरत सिंह है।
जी भरत सिंह जी, किस तरीके की सरकार चाहते हैं आप, किस पार्टी को आप अपना समर्थन और मत दे सकते हैं?
हम तो हम भारतीय जनता पार्टी को। हाँ जी।
जी जी जी, अच्छा, क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम प्रमोद शाह।
जी प्रमोद जी, किस तरीके की सरकार आप चाहते हैं?
सर अभी तो कोई फिक्स नहीं हुआ है सरकार किसकी आती, कौन जीता है कौन गया। जो भी यहाँ पे विधायक बना है हमारे लिए कोई विकास नहीं किया अभी तक। खरसाली के हम ठंड में रहना है, हमारे वहाँ मोदी जीते कोई भी जीते, हमने ठंड बराबर रहना है। जो कि हम चाहते हैं कि सरकार ऐसी बने कि यहाँ लोगों के यहाँ हीटर लगे, गर्मी हो, यात्री आए, पर्यटक आए, अच्छा हो, विकास हो गाँव का, अच्छे हॉस्पिटल बने, अच्छे स्कूल बने। सर यहाँ कुछ नहीं है, जो भी बना है अपने लिए बनता है बस।
कितना सहमत हैं आपकी विकास नहीं हुआ है?
विकास नहीं हुआ यहाँ से, जब जबकि राजा मानवेंद्र शाह थे तब से यहाँ हॉस्पिटल बना हुआ है, लेकिन उसकी कोई देख रेख नहीं है।
बहुत ज़्यादा।
और यहाँ के हमारे विधायक साहब हैं, उन्होंने भी यहाँ पर जो है वो हॉस्पिटल का प्रस्ताव हम लोगों ने दिया था, पर यहाँ पर कोई हॉस्पिटल नहीं बना।
आज़ादी के बाद से अब तक यहाँ पर हॉस्पिटल नहीं बन पाया, जो वास्तव में विचारणीय तथ्य है। अच्छा, एक चीज़ आपको और बता दूं, ये ऐसा इलाका है उत्तरकाशी जनपद का सुदूरवर्ती, यानी कि अंतिम गांव भी आप इसको कह सकते हैं।
लास्ट बॉर्डर।
ये लास्ट गांव है, इसके बाद यमुनोत्री धाम का टेम्पल है और उसके बाद उच्च हिमालयी क्षेत्र है जहां आवाजाही नहीं हो सकती। अच्छा, ये इस बर्फबारी के दौर पे आप ये देख रहे होंगे, ये बर्फ़ के भाएँ किस तरीके से जो है शरीर पर पड़ रहे हैं और कितना टेम्परेचर यहाँ पर डाउन होता चला जा रहा है, आप अंदाज़ा बर्फबारी से आप लगा सकते हैं। ये अधिक बर्फबारी जब यहाँ पर होती है तो ये पूरा इलाका जिला मुख्यालय से कट सा जाता है, यानी कि कुछ देर के बाद ही जब जो है सड़क, जब सड़क मार्ग बंद हो जाएगा तो पूरा इलाका ये कट जाएगा। ऐसे में अगर कोई यहाँ पर बीमार होता है तो उसको चिकित्सकीय सुविधा कैसे मुहैया कराई जाएगी, ये बड़ा विचारणीय प्रश्न है। आइए कुछ और जानना चाहेंगे, आप युवा हैं, यहाँ के स्थानीय निवासी, क्या नाम है आपका?
जी जी मेरा नाम विषम तोमर है।
जी भीष्म तोमर जी हैं आप। अच्छा, मुझे ये बताइए कि तमाम प्रत्याशी आपके पास आएंगे या आए होंगे, आए होंगे, किस तरीके की प्रत्याशी को आप चुनना चाहते हैं?
जी जी। जी हाँ आए हैं, काफ़ी लोग आए हैं। जी हम इस तरीके से प्रत्याशी को चुनना चाहते हैं जो क्षेत्र में विकास करे, शिक्षा को उजागर करे और चिकित्सा के प्रति वो करे। यहाँ लगभग जब से मैं पैदा हुआ हूँ चिकित्सा की इतनी अर्ध कम व्यवस्था है, कम से कम कई वृद्ध महिलाएं हैं जो कि यहाँ से अपना किराया छोड़ो लेकिन Dehradun तक जाने के लिए अपने पास किराया नहीं पाते हैं।
निश्चित तौर पर, निश्चित तौर पर कुल मिलाकर के जो चारों तरफ से जो बात सामने आ रही है वो विकास को लेकर है।
जी।
यहाँ पर विकास ही मेन फैक्टर माना जा रहा है। जहां पर विकास होगा, जो विकास के बारे में बात करेगा, यहाँ के आम जनमानस, यहाँ का जो जो मतदाता है वो उस तरफ ही अपना रुझान प्रस्तुत करेगा। एक और एक और हमारे पास आए हैं जो वोटर्स हैं, आपसे जानना चाहेंगे, क्या नाम है आपका?
दिगंबर प्रसाद।
दिगंबर जी, जानना चाहेंगे कैसी सरकार, कैसी सरकार की आकांक्षा है आपको, किस तरीके की सरकार बननी चाहिए?
हमें सरकार से तो संतुष्टि है, क्योंकि मोदी जी मोदी जी के नेतृत्व में जो भी काम हो रहा है वो सही से हो रहा है। हम आशा करते हैं कि मोदी जी और हमारे वर्तमान जो विधायक हैं उनसे यहाँ की भौगोलिक जो स्थिति है, आप देख रहे हैं कि हम लोगों के लिए ये ऐसी स्थितियों में भी पूर्ण प्रसारण नहीं हो पाता है। बिजली का, पानी का बड़ी समस्या रहती है, क्योंकि जब अभी पानी टूट जाएगा तो पानी के बगैर हम लोग जो है बहुत।
निश्चित तौर पर जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं, मूलभूत जो ज़रूरतें हैं वो पूरी होनी बहुत आवश्यक है।
और क्या, पानी तो
हालांकि राजनीति का ऊंट किस करवट बैठेगा ये भविष्य की गर्त पर निर्भर करता है।
गुरु जी एक मेरे से भी पूछो।
आ, जी आप आप जी बताइए, कुछ कहना चाह रहे
सर मैं कहना चाहता हूँ, यहाँ पे बर्फ़ देख रहे हैं आप, कितने साल हो गए, हमारे बुजुर्ग भी बोलते हैं, कुछ बोलते हैं, कुछ करते हैं। हमको सिर्फ पानी चाहिए फ्री में, बाकी मैं सर कुछ नहीं बोलता हूँ। हमको जल और नल चाहिए घर पे फ्री। जो भी अभी कनेक्शन लगे हैं, काम चल रहा है, एक महीने फोटो ले ली सर, अभी तक कोई काम नहीं चल रहा। पानी हमको फ्री चाहिए इस बर्फ़ में, बाकी हम कुछ नहीं चाहते हैं।
हैं? बिल्कुल सही कि बर्फबारी यहाँ पर सबसे बड़ी मुसीबत है। बर्फबारी की वजह से पानी के नल तक जम जाते हैं, तब यहाँ पर कैसे यहाँ के लोग सरवाइव कर पाते होंगे, ये बड़ा विचारणीय तथ्य है।
बस नदी से लाते हैं नीचे सर।
एक और मतदाता हमारे पास हैं। जी क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राजेश उनियाल है।
जी राजेश जी, किस तरीके की सरकार आप चाहते हैं, कैसे प्रत्याशी को आप जिताना चाहेंगे?
हमारा प्रत्याशी तो वही होना चाहिए जो हमारे कामों को हमारे कामों को सॉल्व करे और हमारे प्रत्येक चीज़ें जैसे रोड है, बिजली है, पानी है, हर चीज़ की समस्या का समाधान निकाले। ऐसी सरकार को हम चाहते हैं और बीजेपी सरकार शायद ऐसा कर रही है और करके दिखा रही है तो हमको यही लगता है कि बढ़िया है, सब कुछ अच्छा है।
चलिए, कहीं ना कहीं देखिए किस तरीके से जो है बर्फबारी लगातार हो रही है, एकदम माइनस पारा जब चले जा रहा है तो खून भी जो है जाम होने लगा है। ज़्यादा बात करनी भी आ, मैं समझता हूँ बड़ी <laughs> कष्टकारी हो सकती है। ओंकार बहुगुणा, उत्तराखंड Tak के लिए उत्तरकाशी।